हेलो नमस्कार सस्रीकाल अदाप आपका अपना यूटूब चैनल पैकिंग पंच में आपका स्वागत है मैं आज आप लोगों के सामने कॉलर टाइप पैकिंग मशीन लेकर आया हूं और उसकी पूरी डीटेल में आपको आज दूँगा आपको पृट इसन में दूपार्ट में मैंने इवाइट किया हुआ है एक तो आपका आप इस मसीन में ग्राम से लेके 257 घ्राम से तक क्या पैक करेंगे, उसकी स्पीड 60 पाउच पर मिनट आपको स्पीड मिल जाएगी, इस मसीन में क्वालिटी यह है, कि इस मसीन की जो सिलिंग है, वो सबसे बैस सिलिंग है, क्योंकि यह कंप्रेसर के थुरू चलती है, और इसमें जो कंप्रेसर होती है, मेली 2-3 HP वाली कं इस मसीन की लोट को ले लेता है, इस मसीन में जो नीचे वर्टिकल सिलिंग और होरिजेंटल सिलिंग है, यह बहुत ही प्रोपर सिलिंग देती है, जिसके वज़े से लिकेज आने की प्रोब्लम बहुत ही कम रहती है, यह आपके सामने पैकेट है, जो प्रोपर एयर फिल की हुई है जिसमें आप नमकीन, चीप, कुरकुरे, मसाले और भी आइटम्स ग्रेंवाल आइसम पैक कर सकते हैं यह फुली एसस बॉडी में रहती है जिसे किसे प्रकार की फूड आइटम्स में मनफेक्ट्रिंग में कोई दिक्कत नहीं होती है और जो आपका प्रोडक्ट है व मेंली जो है छोटे वैपारी या तो आप जो नया कमर है स्टार्ट करना चाहते वह कम बजट वाली मशीन लेने में प्रिफेर करते हैं जहीं देखिए आपकी स्पीड 57 है 57 से अबब भी जा सकती है क्योंकि आपका पाउच के लेंद पर डिपेट करता है जैसे आप अगर ज ठोटी पाउचे's होती है पांच रूपए 10 रूपई वाली उसकी स्पीड अच्छी खासे मिल जाती है जो आपको 60 पहुच पर मिनट से अबब मिल सकता है और इस मसीन में एकौर मसीन है जो पाउडर फिलिंग मसीन है इसमें आप पाउडर पैक कर सकते हैं ये मसीन है आगर इसमें आप कोई भी पाउडर आइटम्स आसानी से पैक कर सकते हैं यह स्कूरू सिस्टम से आपका अटोमेटिक वेट करके देती है इसमें PLC-based and HMI-based आटोमेटिक पैकिंग मसीन है इसमें BFD वेगरा सारे लगे हुए है जो स्पीट को बहुत असानी से कंट्रोल कर सकते हैं और यह आप इस मसीन को ऑपरेट नॉर्मल बंद्या या फिर नॉर्मल ऑपरेटर भी ऑपरेट कर सकता है इस मसीन में देखिए बैच कोडिंग लगी हुए है जो आसानी से आपका डेट मैनफेक्ट्रिंग बैच कोड सारा प्रिंट आपका करते जाएगा इस मसीन की जो रैपर होती है वो अगर हेभी हेभी लगाते हैं कोई दिकत नहीं आते है क्योंकि यह रैपर पीछे लगी होती है यह मैंली जिसकी बहुत ज्यादा बीजनेस ग्रो कर चुकी है और उनकी प्रोडक्शन ज्यादा है वो लोग ज्यादा प्रिफेर करते हैं लेकिन मेरा कहना है कि जो भी आप नियू कमर भी मसीन अच्छी ले इस मसीन में जो आप बैच कोडिंग देखे इसके लिए ओपरेटिंग के लिए एक छोटी सी पैनल भी लगी है और यह आपका प्रोडक्शन जो है बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ देते हैं और इस मसीन में खास्यत यह है कि इसमें वेरियेशन बह करें और इस मसीन को बुक करें तब तक के लिए हमारे इस चैनल पर बने रहें ससरीकाल अदाब और हमारे इस चैनल को सब्क्राइब करें हमारा नेक्स्ट वीडियो आप जरूर देखें जो आने वाली है नेक्स्ट गेर